नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel SCHOOL MATHEMATICS में। तो पिछले वीडियो में मैंने जहाँ तक बताया था उसके आगे से प्रोसीड करेंगे आज हम। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन जो होता है वो कम्यूटेटिव नहीं होता है इन जनरल, तो उसी के आगे हम आज देखेंगे। आपके सामने है एग्जाम्पल नंबर 14, देखिए ध्यान से यहाँ पे। यहाँ देखिए ए की वैल्यू दी गई है यहाँ पे one zero zero minus one और बी की वैल्यू दी गई है ज़ीरो वन वन ज़ीरो। पहले हम ए इंटू बी निकालेंगे। क्या करते हैं, फर्स्ट रो, पहले मैट्रिक्स के फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से इंटू करते हैं, फिर उसके बाद फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से इंटू करते हैं तो ये आएगा, ये दोनों मिल गया। उसके बाद सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम में इंटू करेंगे तो ये आएगा, फिर सेकंड रो को सेकंड कॉलम में इंटू करेंगे तो ये आएगा। इसको सॉल्व करने के बाद आएगा zero one minus one zero. इसी तरह से हम बी इंटू ए निकालेंगे, पहले बी को लिखेंगे फिर ए को लिखेंगे। सेम इसी तरह से इंटू करने के बाद देखिए क्या आ रहा है, zero minus one one zero. अब आप इन दोनों मैट्रिसेस को ध्यान से देखिए एक बार, इसको और इसको, तो देखने में ही लग रहा है कि ये दोनों इक्वल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देखिए वन है और यहाँ पे क्या है, माइनस वन। तो A B not equals to B A. यहाँ से भी पता चलता है कि मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, कम्यूटेटिव नहीं होता है। एक चीज़ हमेशा याद रखना कि मैथमेटिक्स में किसी चीज़ को तभी हम यस कहते हैं जब वो एवरी कंडीशन में सही आए, एवरी कंडीशन में होल्ड करे, एवरी कंडीशन में ट्रू रहे, तभी हम उसको सही मानते हैं। और कहीं भी अगर वो कॉन्ट्राडिक्ट होता है, कहीं भी रूल्स को ब्रेक करता है, तो हम यही मानते हैं कि वो चीज़ सही नहीं है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। यहाँ देखिए आप, आपके सामने एक एग्जाम्पल है यहाँ पे। हाँ, ये तो आपका ये हो गया, ये पीछे ये हो गया है। नेक्स्ट देखते हैं हम। The matrix multiplication is not commutative. Matrix multiplication commutative नहीं होता, ये आपने सीखा अभी। Matrix multiplication is not commutative. अब नोट, अगर मान लीजिए मैट्रिक्स जो है वो सेम ऑर्डर का है, स्क्वायर मैट्रिसेस हैं और वो डायगोनल मैट्रिक्स है। If A and B are diagonal matrices of same order then A B equals to B A. अगर मैट्रिसेस क्या है, डायगोनल मैट्रिसेस हैं सेम ऑर्डर के, तब ये मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन क्या हो जाता है, कम्यूटेटिव। डायगोनल मैट्रिसेस क्या होते हैं, ऐसा हम स्क्वायर मैट्रिक्स जिसमें डायगोनल के अलावा सारी एंट्रीज क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो देखिए आपके सामने ये ए है और ये बी है। तो पहले हम ए इंटू बी निकालेंगे, हमने यहाँ पे इंटू किया A into B. A into B करने के बाद हमारा आया, देखिए आप करना अपनी कॉपी पे, ये आएगा, ये मैट्रिक्स आएगा थ्री जीरो जीरो एट। इसके बाद हम बी इंटू ए निकालेंगे, इसको भी इंटू करने के बाद देखिए कितना आ रहा है यहाँ पे, ये आ रहा है थ्री जीरो जीरो एट। आप देखना इसमें दोनों ही सही है, एक ही आएगा three zero zero eight, hence A B equals to B. तो आपने क्या सीखा, if A and B are diagonal matrices of same order then A B equals to B A. तो कम्यूटेटिव लॉ यहाँ पे होल्ड करेगा, लेकिन ये कंडीशन के साथ है, इन जनरल नहीं है, हमेशा नहीं होता, एक कंडीशन के साथ है।
अब देखिए नेक्स्ट देखिए, product of two non zero matrices may be a zero matrix. ये ध्यान रखना, अगर हम रियल नंबर की बात करें और एक नंबर है ए, दूसरा नंबर है बी और इनका प्रोडक्ट अगर ज़ीरो है तो हम यही कहेंगे कि either A equals to zero और बी इक्वल्स टू ज़ीरो, या तो ए ज़ीरो होगा या बी ज़ीरो होगा, या दोनों ज़ीरो हो सकते हैं। लेकिन मैट्रिक्स के लिए ऐसा नहीं है। मैट्रिक्स में ऐसा भी हो सकता है कि neither A equals to zero nor B equals to zero but A B equals to zero. देखिए आपके सामने एक एग्जाम्पल है, बोर्ड एग्जाम में भी आ जाता है कि write the example of matrices, two matrices, non zero matrices whose product is a zero matrix. तो आपके सामने ये एक एग्जाम्पल है, इसी तरह का और भी एग्जाम्पल आप बनाना। तो देखिए यहाँ पे ए ज़ीरो नहीं है, ज़ीरो मैट्रिक्स होने के लिए क्या होना चाहिए कि सारी एंट्रीज क्या होना चाहिए, ज़ीरो। तो ए ज़ीरो नहीं है, <clears throat> यहाँ देखिए बी भी ज़ीरो नहीं है। ज़रा इनका प्रोडक्ट निकालिए आप अपनी कॉपी पे, हमने देखिए यहाँ पे किया है इसको। तो ए इंटू बी क्या हो जाएगा, देखिए आपके सामने ये प्रोडक्ट है। पहले हम इंटू करेंगे फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम में, फिर फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम में, ऐसे ही सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम में, सेकंड रो को सेकंड कॉलम में। तो देखिए ये इतना आएगा, फिर इतना आएगा, इतना आएगा, इतना आएगा। इसको सॉल्व करने के बाद सारी इंक्रीज क्या हो गई यहाँ पे, ज़ीरो। और ज़ीरो मैट्रिक्स, कैसा मैट्रिक्स आ गया यहाँ पे, ज़ीरो मैट्रिक्स। तो क्या कंक्लूजन निकलता है कि here A not equals to zero, A zero नहीं है, बी ज़ीरो नहीं है, but A B equals to zero, लेकिन ए और बी का प्रोडक्ट क्या है, zero. Thus product of two non zero matrices may be a zero matrix, मतलब ए और बी ज़ीरो नहीं है लेकिन इनका प्रोडक्ट क्या है, ज़ीरो। ये आप याद रखना इसको। थोड़ी प्रॉपर्टीज़ हैं, properties of multiplication of matrices. तो फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, ये देखिए एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होता है, जैसे नंबर्स के लिए होता है ए इंटू, छोटी क्लास में आपने पढ़ा होगा ए बी सी क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ रियल नंबर्स। तो प्रोडक्ट क्या होता है रियल नंबर्स का, ये एसोसिएटिव होता है, तो यहाँ भी क्या है, एसोसिएटिव है। ऐसे ही देखिए नहीं नेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ क्या है इसमें, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज़ को कहते हैं A into B plus C equals to A B plus A C. ऐसे ही यहाँ से अगर इंटू करें राइट साइड से तो A plus B into C क्या हो जाएगा, A C plus B C. अब मान लीजिए आई क्या है, identity matrix. I identity matrix है जिसमें क्या होता है, डायगोनल एलिमेंट्स वन होते हैं, बाकी क्या होता है, ज़ीरो होता है, बाकी क्या होता है, ज़ीरो। अब आई को ए में इंटू करो या ए में आई को इंटू करो तो क्या आएगा यहाँ पे, ए आएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए एग्जाम्पल 19।
In a legislative assembly election a political group hired a public relations from firm to promote its candidates in three ways. कि कितने तरह से ये प्रमोट करते हैं अपने कैंडिडेट को, एक तो टेलीफोन करके, house call, telephone house calls and letters. हाँ, टेलीफोन एक होता है हाउस कॉल्स घर जाके, और एक होता है लेटर के द्वारा। The cost per contact in passage given in matrix A as given by. तो देखिए यहाँ पे ए में क्या है, कॉस्ट पर कॉन्टैक्ट। एक बार कॉन्टैक्ट करने में अगर टेलीफोन से हम कॉन्टैक्ट करेंगे तो देखिए कितना पैसा लगता है, चालीस पैसे। अगर हाउस कॉल करेंगे तो कितना लगेगा, सौ पैसे लगेगा। और चिट्ठी लिखेंगे लेटर तो कितना लगेगा, पचास पैसे। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, तो देखिए दोस्तों इसमें क्या होगा, इसमें the number of contacts of each type mod in two cities X and Y is given by. अब देखिए इसमें द नंबर ऑफ कॉन्टैक्ट, कितने कितने कॉन्टैक्ट किए गए इसमें, इसमें दिया है एक्स एक सिटी है एक्स, इसमें टेलीफोन से वन थाउजेंड कॉन्टैक्ट किया गया, हाउस कॉल फाइव हंड्रेड और ऐसे लेटर फाइव थाउजेंड। और वाई जो सिटी है यहाँ पे टेलीफोन थ्री थाउजेंड है, हाउस कॉल वन थाउजेंड और letter ten thousand. Find the total amount spent by the group in the two cities X and Y. Total amount कितना स्पेंड किया गया, तो ए का ऑर्डर है थ्री बाई वन और बी का ऑर्डर है टू बाई थ्री। तो आप देखिएगा इसमें हम बी इंटू ए निकालेंगे, इसमें इंटू करेंगे तो बी इंटू ए निकालने से देखिए कितना आया, इतना इतना। तो ये आपके सामने है, आप इसको इंटू करना। तो एक्स में कितना आया, ये देखिए थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड, और वाई में कितना आया सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये हो गया। So the total amount spend by the group in the two cities is इतना एंड पैसे एंड इतना पैसे। इसको आप रुपए में कन्वर्ट कर सकते हो हंड्रेड से डिवाइड करके, तो इतना इतना आ जाएगा। अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं transpose of a matrix. Transpose में क्या करते हैं हम लोग, बहुत ही आसान सा हेडिंग है ये। इसमें क्या करते हैं कि जब किसी भी मैट्रिक्स के रोज और कॉलम्स को हम इंटरचेंज करते हैं आपस में तो हमको क्या मिल जाता है, ट्रांसपोज मिल जाता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे आपके सामने ये मैट्रिक्स है ए बी सी डी, ये मान लीजिए मैट्रिक्स ए, तो इसका जब हम ट्रांसपोज निकालेंगे, ट्रांसपोज को हम ए डैश और ए पे टी लिख के डिनोट करते हैं। इसके रोज और कॉलम्स को इंटरचेंज कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे फर्स्ट रो हो जाएगा, फर्स्ट कॉलम हो जाएगा ए सी, और बी डी जो हो जाएगा यहाँ पे बी डी, ये हो जाएगा बी डी।
तो ये हो जाएगा definition, if A equals to A I J be an M by N matrix, then the matrix obtained by interchanging the rows and columns of A is called the transpose of A. मतलब ए के रोज और कॉलम्स को आपस में हम इंटरचेंज कर दें तो जो नया मैट्रिक्स आएगा वो कहलाएगा ट्रांसपोज ऑफ ए। डिनोट कैसे करते हैं? ए पे डैश लगा के या ए पे टी लगा के। ट्रांसपोज ऑफ ए कैसे डिनोट करते हैं? ए पे डैश लगा के या ए पे टी। ऑर्डर क्या हो जाएगा? अगर ए का ऑर्डर है एम बाई एन तो ए डैश का ऑर्डर है एन बाई एम। तो इसका मतलब अब देखिए आपके सामने एक एग्जांपल है, एक मैट्रिक्स का एग्जांपल है, इसमें three five root three one और zero minus one by five ये है। इसका ट्रांसपोज क्या हो जाएगा? फर्स्ट जो कॉलम है ये फर्स्ट रो में चेंज होगा थ्री रूट थ्री ज़ीरो, और जो सेकंड जो कॉलम है ये <clears throat> सेकंड रो में चेंज होगा five one minus one by five. अब ट्रांसपोज की देखिए प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। Properties of transpose of the matrix, क्या प्रॉपर्टीज़ होगा? अगर किसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकालें और फिर उसका ट्रांसपोज निकालें, दो बार ट्रांसपोज निकालें तो हमको वापस यही मैट्रिक्स ए मिल जाता है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है? अगर किसी मैट्रिक्स में एक स्केलर से इंटू कर दें के से और पूरे का ट्रांसपोज निकाल लें, उसके बाद अलग से उस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकाल के के से इंटू कर दें तो दोनों क्या आता है? सेम। ऐसे थर्ड देखिए, ए प्लस बी का होल ट्रांसपोज क्या हो जाएगा? A transpose plus B transpose. और लास्ट प्रॉपर्टी है फोर्थ, ए बी का होल ट्रांसपोज होगा बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज। अगर इसी तरह से मान लीजिए थ्री मैट्रिसेस हैं ए बी सी और इनका ट्रांसपोज है तो जाएगा C transpose B transpose A transpose, ये चीज़ होगा। एक चीज़ और ध्यान रखना दोस्तों, अगर यहाँ ए प्लस बी की जगह ए माइनस बी हो तब भी यहाँ पे माइनस आ जाएगा। तो चलिए हम एग्जाम्पल के थ्रू इनको कुछ रिजल्ट्स को वेरीफाई भी करते हैं। जैसे देखिए example number twenty, if A equals to इतना है, ए मैट्रिक्स दिया और बी दिया है इतना, verify that transpose of A transpose equals to A, A plus B transpose whole transpose equals to A transpose plus B transpose, transpose of K into B equals to K into B transpose where K is any constant, A constant है। तो चलिए सोल्यूशन देखिए आप, फर्स्ट देखिए इसमें ए दिया है, अब हमने ए का ट्रांसपोज निकाला तो फर्स्ट रो किसमें चेंज हो गया? फर्स्ट कॉलम में, सेकंड रो चेंज हो गया सेकंड कॉलम में। वापस फिर हमने इसका ट्रांसपोज निकाला तो फिर ये जो फर्स्ट कॉलम है ये फर्स्ट रो में चेंज हो गया और सेकंड कॉलम सेकंड रो में चेंज हो गया। तो ये वापस देखिए ए के इक्वल ही आ गया, किसके इक्वल आ गया? ए के इक्वल। तो ये रिजल्ट वेरीफाई हो गया, transpose of A transpose equals to A.
सेकंड देखिए ए प्लस बी हमने पहले निकाला, सेकंड क्या है इसमें ए प्लस बी, तो दोनों को हमने ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद ये चीज़ हमको मिला। इसके बाद इसका होल ट्रांसपोज निकाला तो फर्स्ट रो किसमें चेंज होगा, five root three minus one four, और सेकंड रो किसमें चेंज होगा, फाइव फोर फोर। अब हम अलग से इनका ट्रांसपोज फाइंड करके इनको ऐड करेंगे। तो ए ट्रांसपोज देखिए ये है और बी ट्रांसपोज ये है, इनको हमने ऐड कर दिया, A transpose plus B transpose कितना होगा फाइव, यहाँ हो जाएगा फाइव, ये पूरी चीज़ें आ गई। अब वन और टू, एक में हमने नाम दे दिया है वन, ये देखिए वन है ये ए प्लस बी का होल ट्रांसपोज, और A transpose plus B transpose को हम ऐड कर देंगे तो भी यही चीज़ आएगा। देखिए दोनों में सेम चीज़ आ रहा है, ये और ये दोनों सेम चीज़ आ गया। इसका मतलब क्या हो गया कि transpose of A plus B equals to transpose of A plus transpose of B. Third देखिए इसमें के इंटू बी, तो के इंटू बी, बी क्या है two minus one two one two four. अब के से इंटू कर दीजिए तो आपको पता है कि मैट्रिक्स के सारे एलिमेंट्स में स्केलर से इंटू होगा, two K minus K two K, K two K four K हो जाएगा। अब पूरे का ट्रांसपोज लेंगे तो क्या हो जाएगा, रोज और कॉलम्स आपस में क्या हो जाएंगे, इंटरचेंज हो जाएंगे, ये इंटरचेंज हो गया। अब देखिए हम अलग से पहले बी का ट्रांसपोज निकालेंगे। बी का ट्रांसपोज देखिए ये आएगा, आप निकालना कॉपी में, फिर के से इंटू कीजिए तो ये चीज़ आएगी। तो वन और two from first and second आप पाएंगे कि transpose of K into B equals to K into B का ट्रांसपोज। ये रिजल्ट भी वेरीफाई हो गया आपका। जो प्रूफ होता है वो आप हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, यहाँ जस्ट एग्जांपल के थ्रू आपको वेरीफाई करना बताया गया है। और एग्जाम्पल ट्वेंटी वन देखिए आप, ए इक्वल्स टू दिया है, बी इक्वल्स टू ये दिया है। इस एग्जाम्पल के थ्रू आपको शो करना है कि transpose of A B equals to B transpose A transpose. तो ए दिया है तो ए ट्रांसपोज क्या होगा, ये होगा। एक ऐसा मैट्रिक्स है कॉलम मैट्रिक्स, तो ए ट्रांसपोज क्या बन गया, रो मैट्रिक्स। ऐसे ही बी क्या है, रो मैट्रिक्स, तो बी का ट्रांसपोज किस में बन जाएगा, कॉलम मैट्रिक्स में चेंज हो जाएगा। अब ए इंटू बी निकालिए, ए इंटू बी आप जब इंटू करोगे ए और बी को तो ये आएगा, ये इसमें कन्वर्ट हो गया। अब इसका आप पूरे का ट्रांसपोज ले लो, तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में चेंज हो गया, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम और थर्ड रो थर्ड कॉलम में चेंज हो गया, तो ये चीज़ आ गया। अब ऐसे देखिए B transpose into A transpose अब निकालिए, अलग से बी ट्रांसपोज और ए ट्रांसपोज को इंटू कीजिए तो ये बी ट्रांसपोज हो गया, ये ए ट्रांसपोज हो गया। इंटू करने के बाद ये आया, तो आपने क्या देखा कि ए बी का whole transpose equals to B transpose into A transpose.
चलिए ट्रांसपोज पे ही आगे आगे दो डेफिनेशन है, एक होता है सिमेट्रिक मैट्रिक्स सिमेट्रिक मैट्रिसेस और एक होता है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिसेस। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सिमेट्रिक मैट्रिसेस क्या होते हैं। A square matrix A is said to be symmetric if A transpose equals to A. अगर कोई भी मैट्रिक्स अपने ही ट्रांसपोज के इक्वल हो जाए तो क्या कहलाएगा, सिमेट्रिक मैट्रिक्स। जैसे देखिए आपके सामने है एक मैट्रिक्स ए है, जिसके एलिमेंट्स देखिए फर्स्ट रो के एलिमेंट्स हैं, सेकंड रो और थर्ड रो। इसका ट्रांसपोज हमने लिया तो ये आया, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में चेंज हो गया, सेकंड रो सेकंड कॉलम और थर्ड रो थर्ड कॉलम में। तो हम क्या देखते हैं कि A equals to A transpose, तो ए ए ट्रांसपोज के इक्वल, इसका मतलब ए क्या हो गया, ए हो गया सिमेट्रिक। कैसा मैट्रिक्स हो गया यहाँ पे, सिमेट्रिक मैट्रिक्स। नेक्स्ट है skew symmetric matrix. A square matrix A is said to be skew symmetric matrix if A transpose equals to minus A. जैसे मान लीजिए एक मैट्रिक्स है ए, इसका आपने ट्रांसपोज निकाल लिया और माइनस वन से इंटू कर दिया, अगर दोनों ही चीज़ें सेम आ गया इसका मतलब एक ऐसा मैट्रिक्स हो गया स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। तो देखिए आपके सामने एक पहले हम जनरल एग्जांपल लेके चलेंगे। लेट ए, एक हमने एक टू बाई टू का मैट्रिक्स माना है, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स माना है हमने, A one one, A one two, A two one, A two two, और एज्यूम किया है या लेट किया इसमें कि ये स्क्यू सिमेट्रिक है, means A transpose equals to minus A. ये यहाँ ए की वैल्यू हो गई, ए ट्रांसपोज की वैल्यू हो गई ये, और ये माइनस ए यहाँ किया। अब देखिए माइनस इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ए हो जाएगा और ये ए का ट्रांसपोज हो जाएगा। दोनों को हमने देखिए ऐड कर दिया, दोनों को ऐड करने बाद ये आया A one one plus A one one, इस तरह से आ गया, ये equals to zero zero zero, चारों जीरो हो गए। अब A one one plus A one one कितना हो जाएगा, टू ए वन वन, ये हो जाएगा टू ए टू टू। अब आप कंपेयर कर दो इसको, कंपेयर करोगे आप तो इन चारों को इक्वल करो तो क्या आएगा इसमें, ए वन वन क्या आएगा, ज़ीरो आ जाएगा, ए टू टू आ गया ज़ीरो, और A one two equals to minus A two one. तो आप टू बाई टू के साथ साथ आप थ्री बाई थ्री भी लेके चेक कर सकते हैं, ऐसे फोर बाई फोर का भी चेक कर सकते हो। आप देखोगे कि जो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता है इसके डायगोनल के एलिमेंट्स हमेशा ज़ीरो होंगे, ध्यान रखना क्या होते हैं हमेशा ज़ीरो। इन जनरल लेके चलते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे है ए क्या है स्क्यू सिमेट्रिक, तो ए ट्रांसपोज क्या हो जाएगा माइनस ए। इसका मतलब ए में अगर कोई एलिमेंट ए जे आई है तो किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस ए आई जे के इक्वल हो जाएगा।
अब आई और जे को अगर हम सेम रख दें तो A I I equals to minus A I I, तो two A I I equals to zero, तो A I I equals to zero, मतलब ए आई आई को A one one, A two two, A three three इस टाइप से भी लिख सकते हैं। तो जो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता है उसके डायगोनल एलिमेंट्स क्या होते हैं, और ज़ीरो, ऑलवेज ज़ीरो। ये आप याद रखना, जैसे वन मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं तो ऐसे कॉन्सेप्ट्स पे पूछे जा सकते हैं चीज़। अब चलिए स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिसेस के देखिए एग्जांपल्स देखिए। जैसे आपको मान लीजिए बनाना है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, तो पहले तो डायगोनल एलिमेंट्स को आप ज़ीरो रख दो। अब यहाँ पे जो भी एलिमेंट लिखोगे ये दोनों आपस में अपोजिट साइन के साथ लिखोगे। जैसे नेक्स्ट में देखिए ये भी स्क्यू सिमेट्रिक है, यहाँ पे देखिए हमने क्या किया है, इसके डायगोनल एलिमेंट्स क्या हैं, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। अब देखिए यहाँ पे ई और माइनस ई दोनों अपोजिट साइन के साथ हैं, यहाँ एफ और माइनस एफ अपोजिट साइन के साथ हैं, जी और माइनस जी अपोजिट साइन के साथ हैं। इस तरह से आप infinite many skew matrices, skew symmetric matrices का एग्जाम्पल दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने लिखा यहाँ पे, चलिए हम थ्री बाई थ्री का बनाना चाहते हैं, तो सबसे पहले हम डायगोनल को क्या करेंगे, यहाँ पे ज़ीरो कर देंगे, पहला काम। अब चलिए अपने मन में कोई एक नंबर सोच लो, कोई भी चीज़ सोच लो। जैसे मान लो हमने यहाँ पे माइनस थ्री लिया तो इसके अपोजिट साइन के साथ यहाँ पे थ्री हो जाएगा। अब मान लो यहाँ पे हमने माइनस फोर सोच लिया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। और यहाँ पे हमने मान लो रूट टू सोच लिया तो यहाँ पे माइनस रूट टू, मतलब अपोजिट साइन के साथ अपोजिट वाले एलिमेंट्स को लिख दो बस। ये एग्जाम्पल बन गया स्क्यू सिमेट्रिक का। अब आप इसका ट्रांसपोज निकालो, माइनस से इंटू करो, देखोगे आप ये सेम आएगा। तो इस तरह से एग्जाम में आता भी है लिखने के लिए कि write an example of skew symmetric matrix. Symmetric के लिए भी आप इजीली बना सकते हो। अब देखिए theorem, for any square matrix A, कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स ले लो A with real number entries, उसकी एंट्रीज क्या होने चाहिए, रियल नंबर। तो A plus A transpose is a symmetric matrix and A minus A transpose is a skew symmetric matrix. तो देखिए यहाँ ज़रूरी नहीं है कि ए सिमेट्रिक हो या ए स्क्यू सिमेट्रिक हो, लेकिन जब स्क्वायर मैट्रिक्स में उसके ट्रांसपोज को ऐड कर देंगे, मतलब ए प्लस ए ट्रांसपोज, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा सिमेट्रिक मैट्रिक्स। ऐसे ही अगर ए में से ए माइनस ट्रांसपोज निकालेंगे, ए ट्रांसपोज को माइनस करेंगे तो ये हमेशा क्या हो जाएगा, स्क्यू सिमेट्रिक। तो चलिए देखते हैं, इसको प्रूफ करके देखते हैं हम। चलिए हम एज्यूम करते हैं ये एक्स के इक्वल है, let x equals to A plus A transpose. तो हमको सिमेट्रिक के लिए क्या दिखाना पड़ेगा, x transpose equals to x, ये चीज़ दिखाना है हमको। तो चलिए एक्स का ट्रांसपोज निकालिए तो ए प्लस ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज हो जाएगा। अब ये क्या हो जाएगा, A transpose plus transpose of A transpose. अब ए ट्रांसपोज की जगह ए ट्रांसपोज रहेगा और ए पे ये जो ट्रा-, दो ट्रांसपोज है तो ए बचेगा, किसके इक्वल आ गया एक्स, इसका मतलब x transpose equals to x आ गया। हेंस एक्स किसके इक्वल है, A plus A transpose, hence A plus A transpose is a symmetric matrix. क्या आ गया, सिमेट्रिक मैट्रिक्स।
नेक्स्ट अब हमको ए माइनस ए ट्रांसपोज को क्या दिखाना है, स्क्यू सिमेट्रिक। इसको हमने y के इक्वल लिखा दिया, तो इसका मतलब y को हमें दिखाना है y transpose equals to minus y, ये चीज़ दिखाना है। तो चलिए देखते हैं हम y ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, transpose of A minus A transpose. अभी क्या आ जाएगा, A का transpose minus transpose of A transpose, तो हो जाएगा ए ट्रांसपोज माइनस ए, दो बार ट्रांसपोज लेने पे ए आएगा। अब यहाँ पे आप माइनस कॉमन ले लीजिए तो कितना होगा, माइनस ए माइनस कितना आएगा, ए का ट्रांसपोज, और ये कुछ नहीं किसके इक्वल है, माइनस, फिर यहाँ पे किसके इक्वल है, वाई के इक्वल, तो वाई ट्रांसपोज इक्वल्स टू हो गया minus y. Hence A minus A transpose is a skew symmetric matrix. कैसा मैट्रिक्स हो गया, स्क्यू सिमेट्रिक। तो ध्यान रखना, for any square matrix A, A plus A transpose is symmetric and A minus A transpose is skew symmetric. Next देखिए थ्योरम क्या कहता है, any square matrix can be express as the sum of a symmetric and a skew symmetric matrix. जैसे मान लीजिए ये कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है, टू बाई टू का, थ्री बाई थ्री का, किसी भी टाइप का है, तो हम इसको दो मैट्रिसेस के सम के फॉर्म में लिख सकते हैं। यहाँ पे दो मैट्रिसेस, एक इसमें सिमेट्रिक होगा और दूसरा क्या हो जाएगा, स्क्यू सिमेट्रिक। देखिए कैसे, if A is a square matrix, मान लीजिए ए कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है, if A is a square matrix then A plus A transpose is symmetric and A minus A transpose is skew symmetric. अभी ऊपर ही हमने इसको एक्सप्लेन किया है, इसको प्रूव किया है, तो ठीक है। ए प्लस ए ट्रांसपोज क्या हो गया, symmetric, and A minus A transpose क्या हो गया, स्क्यू सिमेट्रिक। अब अगर हम इसमें किसी कांस्टेंट स्केलर से इंटू कर दें, जैसे मान लीजिए हमने वन बाय टू से इंटू कर दिया ए प्लस ए ट्रांसपोज में, तो पता इसमें अगर के इंटू ए है, ए इंटू कर दिया हमने transpose equals to K into A transpose, अगर ये सिमेट्रिक है तो ये भी सिमेट्रिक ही आएगा। ए ट्रांसपोज किसके इक्वल हो जाएगा, ए के इक्वल हो जाएगा अगर ये सिमेट्रिक है तो। ऐसे अगर A plus A transpose symmetric है तो one by two into A plus A transpose is also symmetric. ध्यान रखना, अगर हम किसी स्केलर से इंटू कर दें किसी सिमेट्रिक मैट्रिक्स में तो जो नया मैट्रिक्स ऑब्टेंड होगा वो भी सिमेट्रिक ही होगा। ऐसे ही अगर किसी स्केलर से स्क्यू सिमेट्रिक में हम इंटू कर दें तो क्या हो जाएगा, वो स्क्यू सिमेट्रिक ही होगा। तो इसका मतलब half into A plus A transpose कैसा मैट्रिक्स हो गया, symmetric, and half into A minus A transpose कैसा हो गया, स्क्यू सिमेट्रिक। अब जरा हम दोनों को प्लस कर दें, half A plus A transpose plus half A minus A transpose, दोनों को ऐड करने पे यहाँ वन बाई टू कॉमन आ गया, तो ब्रैकेट में आएगा A plus A transpose plus A minus A transpose. तो दोनों को ऐड करके कितना होगा, टू ए होगा, टू से टू कटा कितना आया, A. So A equals to कितना हो गया, half A plus A transpose plus half A minus A transpose. इसमें ये हो गया सिमेट्रिक, इसको आप पी लिख सकते हो, और दूसरा हो गया स्क्यू सिमेट्रिक, इसको आप क्यू लिख सकते हो, A equals to P plus Q.
तो क्या हो गया कि किसी भी स्क्वायर मैट्रिक्स को हम एक्सप्रेस कर सकते हैं as sum of two matrices in which one is symmetric and other is skew symmetric. देखिए A equals to symmetric matrix plus skew symmetric matrix, ये हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। एक्सप्रेस द मैट्रिक्स बी, आपके सामने ये मैट्रिक्स है B, two minus two minus four minus one three four one minus two minus three as the sum of a symmetric and a skew symmetric matrix. मतलब इसको दो मैट्रिसेस के सम के फॉर्म में लिखना है, एक सिमेट्रिक और दूसरा स्क्यू सिमेट्रिक। तो चलिए देखते हैं इसमें ये बी दिया है two minus two minus four minus one three four one minus two minus three, और देखिए B transpose two minus one one minus two three minus two minus four four minus three, ये हो गया, ये ट्रांसपोज हो गया। ये बात दोनों को हमने ऐड कर दिया है। देखिए ऐड करने के बाद अपनी कॉपी पे आप करना, ये दोनों चीज़ें आएंगी इसमें। ऐड करने के बाद ये चीज़ आया। अब हम क्या करेंगे, वन बाई टू निकालेंगे, इसको आप पी नाम दे सकते हो, पी इक्वल्स टू इतना हो गया, ये सॉल्व करके इतना आ जाएगा। आप कॉपी पे करना, टू से क्या करेंगे हम सारे एलिमेंट्स को डिवाइड कर देंगे। अब हम उसी तरह से सब्ट्रैक्ट करेंगे। पिछले में जो half B plus B transpose निकला है वो सिमेट्रिक होगा। अब ऐसे हम बी माइनस बी ट्रांसपोज निकालेंगे, देखिए कैसे निकला है, इसमें ये हो गया, ये, ये। अब हाफ से इंटू करेंगे तो ये आ जाएगा पूरा। ये क्या हो गया, स्क्यू सिमेट्रिक। इसको आप क्यू नाम देख सकते हो, क्या नाम दे सकते हो यहाँ पे, क्यू। एक हो गया पी, एक हो गया क्यू। अब चलिए दोनों को ऐड कर दो, ये हो जाएगा सिमेट्रिक, ये हो जाएगा स्क्यू सिमेट्रिक। आप दोनों को ऐड कर दीजिए यहाँ पे, इसको पी नाम दे दीजिए, इसको क्यू। देखिए बी को हमने एक्सप्रेस कर दिया as a sum of two matrices in which one is symmetric and other is skew symmetric, ये हमने कर दिया। Thus B is represented as the sum of a symmetric and a skew symmetric matrix. तो दोस्तों ये ट्रांसपोज तक का कॉन्सेप्ट हुआ। अब हम थोड़ा एक्सरसाइज शुरू करेंगे। पिछले वाले वीडियो में भी मैंने कॉन्सेप्ट ही बताए थे और थोड़े एग्जांपल्स बताए थे। आज इस वीडियो में हम बाकी एक्सरसाइज 3.1 को डिस्कस करेंगे और जब नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगा तो उसमें एक्सरसाइज 3.2 और 3.3 को डिस्कस करूंगा। तब तक आप उनके क्वेश्चंस को भी आप ट्राई किए रहना। इसके बाद जैसे मैं वीडियो बनाऊंगा तो वो क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आएगा। चलिए देखते हैं एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन। बहुत ही ईजी एक्सरसाइज है। इन द मैट्रिक्स ए, ये आपके सामने मैट्रिक्स है जिसमें कितने रोज हैं, 1 2 3, और कितने कॉलम्स है, 1 2 3 4। The order of the matrix, इसका ऑर्डर क्या होगा, number of rows by number of columns. तो क्या हो जाएगा ऑर्डर, 3 बाई 4। अब क्या कहता है, द नंबर ऑफ एलिमेंट्स। तो कोई भी मैट्रिक्स जिसका ऑर्डर है एम बाई एन, इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या हो जाएगा, एम एन, ये हो जाएगा। थ्री इंटू फोर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व।
फिर कहता है कि write the elements A one three A two one A three three ये इन एलिमेंट्स को लिखना है। तो बहुत ही आसान है, चलिए देखते हैं पहले ए वन थ्री क्या है। ए वन थ्री का मतलब हो गया फ़र्स्ट रो और थर्ड कॉलम तो ये फ़र्स्ट रो हो गया और थर्ड कॉलम ये है, इसका मतलब क्या हो जाएगा नाइनटीन क्या हो जाएगा नाइनटीन ऐसे ही ए टू वन का मतलब हो गया ए टू वन का मतलब हो गया सेकेंड रो और फ़र्स्ट कॉलम कितना है यहाँ पे? थर्टी फाइव ऐसे दोस्तों आप अपने से करना A three three A two four ये अपने आप से कर लेना इसको। NCERT की बुक का है क्वेश्चन। चलिए देखते हैं question number two. If a matrix has twenty four elements, एक मैट्रिक्स में कितने एलिमेंट्स हैं? Twenty four. What are the possible orders it can have? What if it has thirteen elements? तो हमने बताया था पिछले वीडियो में कि आप जितने तरह से फैक्टर कर सकते हो उतने ही ऑर्डर के मैट्रिसेस आपको मिलते जाएँगे। जैसे कितने तरह से आप फैक्टर कर सकते हो, लिख सकते हो one into twenty four, two into twelve, three into eight, four into six या six into four, eight into three, twelve into two, twenty four into one. तो कितने मिल गए? One two three four five six seven eight, आठ तरह के मिल गए, एट टाइप्स के मैट्रिसेस मिलेंगे डिफरेंट टाइप्स के, जिसमें जिसमें कितने एलिमेंट्स होंगे? ट्वेंटी फोर, इतने तरह के ऑर्डर। अब मान लीजिए थर्टीन है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितना है? थर्टीन। तो थर्टीन को कितनी तरह से, दो तरह से हम फैक्टराइज कर सकते हैं, वन इंटू थर्टीन और थर्टीन इंटू वन। तो एक रो मैट्रिक्स मिल जाएगा और एक कॉलम, बस दो तरह से। थर्ड देखिए, if a matrix has eighteen elements, what are the possible orders if it can have, what if it has five elements. तो एटीन है तो वही हो गया, मैट्रिक्स में एटीन एलिमेंट्स है तो कितने तरह से आप इसका फैक्टर कर सकते हो, one into eighteen, two into nine, three into six, six into three, nine into two, eighteen into one, ये पॉसिबल ऑर्डर्स हो गए। अब ऐसे अगर फाइव है इसमें तो फाइव को लिख सकते हो वन इंटू फाइव या five into one, two possible orders होंगे। यह है आपको समझ में। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, इस टाइप का आपने एग्जाम्पल किया था पिछले वाले वीडियो में। Construct a two by two matrix, एक टू बाई टू का मैट्रिक्स बनाना है, ये ये यहाँ ऐसे ऐसे भरना है हमको टू बाई टू का, जिसके एलिमेंट्स को कैसे दिया गया है, A I J equals to whole square of I plus J and divided by two. फिर इसको हमें क्या करना है, टू से डिवाइड करना है। तो यहाँ क्या आता है, A one one, A one two, A two one, A two two. तो पहले हम ए वन वन निकालेंगे, मतलब वन प्लस वन का होल स्क्वायर बाई टू, तो फोर बाई टू कितना हो जाएगा यहाँ पे टू। ऐसे ही ए वन टू क्या हो जाएगा, वन प्लस टू का whole square by two, three का square nine, nine by two हो जाएगा। ए टू वन क्या हो जाएगा, टू प्लस वन का whole square by two, nine by two ये भी हो जाएगा। अब देखिए ए टू टू क्या हो जाएगा, टू प्लस टू का whole square by two, sixteen by two कितना हो जाएगा यहाँ पे एट, और तो ये हो जाएगा two, nine by two, nine by two, eight, ये आ गया।
चलिए इसी का सेकंड पार्ट है A I J equals to I by J. कैसे डिफाइन किया गया है एलिमेंट्स को, A I J equals to I by J. तो A one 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 by one, A one two one by two, A two one two by one, A two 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 by two. तो ये आ गया one, one by two, two one आ गया। चलिए फिफ्थ देखिए आप, construct a three by four matrix whose elements are given by, एक थ्री बाई फोर ऑर्डर का मैट्रिक्स बनाना है, उसके elements given by A I J equals to two I minus J. तो थ्री बाई फोर का मतलब थ्री तो रोज होने चाहिए और columns four, one two three four. तो ये देखिए मैंने एलिमेंट्स को लिख दिया है। तो पहले हम ए वन वन निकालेंगे। वन वन निकालने के लिए क्या करना है हमको, आई की जगह वन और जे की जगह वन, तो हम सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा यहाँ पे, वन आएगा। ऐसे ही ए वन टू निकालेंगे तो आई की जगह वन और जे की जगह टू, सॉल्व करके इतना आएगा। ऐसे आप अपने आप से करना, इसी में आई और जे के डिफरेंट वैल्यूज़ को पुट करते रहना, तो आपको ये, ये ट्वेल्व एलिमेंट्स आपको मिल जाएंगे, ये मिल जाएगा। तो मैट्रिक्स हमारा ये आ जाएगा, ए इक्वल्स टू इतना ये आएगा। ऐसे ही सेकंड है ए आई जे को इसमें डिफाइन किया गया है वन बाई टू, फिर मॉड में कितना है minus three I plus J. देखिए मॉड में है तो पता है मॉड में अगर कोई नेगेटिव नंबर आ गया तो वो क्या होता है, उसकी पॉजिटिव वैल्यू होती है इसकी इमेज, और अगर पॉजिटिव है तो ठीक है पॉजिटिव ही रहेगा, और अगर ज़ीरो है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ज़ीरो। तो यहाँ पे भी देखिए दोस्तों उसी तरह से करना है, आई और जे की डिफरेंट वैल्यूज़ आप रखते जाओ इसमें। जैसे हम एक बता दे रहे हैं, जैसे ए वन वन हमने निकाला है तो आई की जगह वन रखा और जे की जगह वन रखा, मॉड में माइनस टू आया, अब ये हो जाएगा टू, टू बाई टू कितना हो जाएगा यहाँ पे वन। इसी तरह से हमने पूरा निकाल लिया है ये, तो आप करके चेक कर सकते हो इसे। ये मैट्रिक्स आ जाएगा, ये हमने यहाँ पे आंसर लिखा है, आप भी इसको चेक करना सही है कि नहीं सही है, ये आप देखना इसमें। Question number six, find the values of X Y and Z from the following equations. तो देखिए दो दो मैट्रिसेस को इसमें इक्वल दिया गया है, और मैट्रिसेस इक्वल कब होते हैं आपको पता है, उनके ऑर्डर सेम हो और साथ ही साथ करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या हो जाए इनके सेम हो जाए। तो कंपेयरिंग द करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हम कंपेयर करेंगे तो देखिए y की जगह तो फोर है, x की जगह तो वन है, और z की जगह क्या है यहाँ पे थ्री है। ये हमने कंपेयर करके निकाला, एक्स वाई जेड की वैल्यूज आ गई। सेकंड देखिए, ये देखिए x plus y equals to six, five plus z equals to five, x into y eight है और जेड इक्वल्स टू क्या कितना है यहाँ पे, जेड देखिए इसमें आ जाएगा ज़ीरो, क्योंकि ये फाइव की इक्वल है तो फाइव माइनस फाइव ज़ीरो हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से y कितना है six minus x, y equals to six minus x, तो यहाँ पे रख दो वैल्यूज, तो x into six minus x equals to eight, कितना होगा six x minus x square equals to eight, ये हो जाएगा six x minus x square equals to eight.
इसको हम सॉल्व करेंगे तो फैक्टराइज करेंगे तो एक्स की दो वैल्यू जाएंगी टू एंड फोर। अब एक्स की वैल्यू जब आप टू लोगे तो वाई आएगा फोर, आप एक्स को टू रख के करोगे तो वाई आएगा फोर, और अगर आप एक्स को फोर रखोगे तो वाई आएगा यहाँ पे टू। तो किस तरह से आएगा, two four zero four two zero, इस टाइप से आ गया टू फोर जीरो और फोर टू जीरो। कहने का मतलब अगर एक बार एक्स को टू लोगे तो वाई को आपको फोर लेना पड़ेगा, और अगर आपने एक्स को फोर रखा तो वाई को क्या रखना पड़ेगा यहाँ पे टू रखना पड़ेगा, जिससे इनका सम हमेशा सिक्स रहेगा और प्रोडक्ट हमारा हमेशा क्या रहेगा, एट रहेगा। ये चीज़ चाहिए हमें। थर्ड देखिए x plus y plus z, x plus z y plus z, ये देखिए मैट्रिक्स इसके इक्वल है। तो कंपेयर कर लीजिए, x plus y plus z nine होगा, एक्स प्लस जेड फाइव होगा और वाई प्लस जेड कितना होगा सेवन। तो आप इसको सॉल्व करोगे, जैसे एक्स प्लस जेड फाइव रख दें यहाँ पे, एक्स प्लस जेड, तो वाई कितना होगा नाइन माइनस फाइव कितना हो जाएगा फोर आ जाएगा। ऐसे ही वाई प्लस जेड यहाँ सेवन रख दो तो एक्स कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, और एक्स को टू वाई को फोर रखो जेड कितना आएगा थ्री आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। Find the values of A B C and D from the equation. ये दे-, देखिए तो दोस्तों वैसे ही हो जाएगा पिछले क्वेश्चन की तरह, आप करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को कंपेयर करो तो ए माइनस बी कितना होगा minus one, two A plus C हो जाएगा five, two A minus B हो जाएगा ज़ीरो और थ्री सी प्लस डी हो जाएगा थर्टीन। तो आप देखिए यहाँ पे मैंने सॉल्व किया इसको, टू ए माइनस बी और ए माइनस बी को किया है तो ए की वैल्यू वन आई, बी की वैल्यू टू। ऐसे ही सी और डी में इक्वेशन है, सी की वैल्यू थ्री और डी की वैल्यू फोर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट में A equals to A I J M by N E J square matrix if, हाँ तो कोई भी मैट्रिक्स स्क्वायर मैट्रिक्स कब होता है जब नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स क्या हो जाए सेम, तो एम इक्वल्स टू एन। ये दिया है आपकी बुक का क्वेश्चन है, ऑप्शन सी सही होगा इसका। Question number nine, which of the given values of X and Y make the following pair of matrices equal. आखिर एक्स और वाई की क्या वैल्यूज हैं जो दोनों मैट्रिसेस को क्या दिखाती हैं, सेम दिखाती हैं। तो वही चीज़ करना है हमें, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को क्या करना, कंपेयर करना। जैसे थ्री एक्स प्लस सेवन किसके इक्वल हो जाएगा जीरो के, वाई माइनस टू हो जाएगा फाइव के equal, two minus three x किसके हो जाएगा फोर के इक्वल, और वाई प्लस वन किसके इक्वल हो जाएगा एट के इक्वल। तो आप सॉल्व करोगे एक्स वाई और ये वैल्यूज आएंगी। अब देखिए यहाँ पे वाई की दो वैल्यूज मिल रही हैं तो ये पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि एक बार वाई को आप सेवन रख के देख लो क्या दोनों इक्वल आ रहा है कि नहीं, और एक बार हाँ नहीं नहीं ठीक है, वाई की दो वैल्यूज एक ही है, सॉरी वाई की सेवन आ रही है, एक्स की दो वैल्यूज आ रही हैं। देखिए एक्स की वैल्यू यहाँ पे माइनस टू बाई थ्री आ रही है और एक्स की value minus seven by three. तो एक बार एक्स को माइनस सेवन बाई थ्री रख दो और एक्स को एक बार माइनस टू बाई थ्री, तो आप देखोगे कि दोनों मैट्रिसेस इक्वल नहीं आएंगे। अगर इक्वल आ रहे हैं दोनों ही केसेस में तो ठीक है, अदरवाइज एक्स की जो दो वैल्यूज है मुझे लगता है दो डिफरेंट मैट्रिसेस देगा, इसमें इक्वल नहीं आएगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होगा फिर।
Question number ten, the number of all possible matrices of order three by three with entries zero और वन इज. तो हमें थ्री बाई थ्री के कितने मैट्रिसेस हम बना सकते हैं? How many matrices can be made by using zero and one of order three by three. कितने मैट्रिसेस बना सकते हैं हम? थ्री बाई थ्री के मैट्रिसेस में नाइन प्लेसेस होते हैं। देखिए नाइन प्लेसेस हैं। इन नाइन प्लेसेस को कितने तरह से भरना है? जीरो से या वन से भरना है। तो हर एक प्लेस को दो तरह से भर सकते हैं, चाहे जीरो चाहे वन। ऐसे कितना हो जाएगा? आपने क्लास इलेवंथ में परमुटेशन पढ़ा है, जैसे मान लीजिए नाइन जगह है, हमको जीरो और वन से भरना है, जीरो और वन से भरना है, one two three four five six seven eight nine. तो हर एक के लिए दो ऑप्शंस है, तो हम सबको इंटू कर देंगे तो कितना हो जाएगा? Two to the power nine, तो कितना हो जाएगा? फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। इतने मैट्रिसेस बनेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक, और नेक्स्ट वीडियो में मैंने पहले ही बता रखा है कि एक्सरसाइज 3.2 और 3.3 के क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा, तब तक आप उनको करना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, जिससे यूट्यूब पर डायरेक्ट इसका अपडेट आपको मिलता रहेगा। धन्यवाद।